एक बड़ी खबर आपको बता दे सुनिता विलियम्स की वापसी को लेकर ये बड़ी खबर मिल रही है नासा की ओर से इस बताया गया है उनको लेकर अपडेट दिया गया है अमेरिकी स्पेस एजंसी नासा ने जानकाली साजह की है फरवरी दोहजार पच्चीज में सुनिता विलियम्स वापस लोट सकती है धर्ती पर बोईंग से नहीं आएंगी सुनीता विलियम्स ये नासा की ओर से जानकारी दी गई है और बुच और सुनीता फरवरी में क्रू नाइन से लोटेंगी इस वक्त की ये जानकारी है लंबे समय से आप देखना है कि कई महीने यहाँ प चर्चा थी कि आखरकार कभी अपडेट आएगा कभी जानकारी मिलेगी कि किसके माध्यम से कैसे सुनीता विलियम्स वापस लोटेंगी धर्ती पर बोईंग से नहीं आएंगी जानकारी यहाँ पर मिल रही है जो कि नासा की तरफ से दी गई है और परवरी 2025 से अंतरिक्ष स से वापस लोट पाएंगी 2025 में इस तरीकी की जानकारी अभी यहाँ पर मिल रही है उनके साथ में बुच भी मौजूद है अमेरिकी स्पेस एजनसी की ओर से यह जानकारी दी गई है साजह की गई है कि बोईंग से वापस नहीं आएंगी क्रू 9 से वापस आएंगी यह जान कारी दी गई है तो एक राहत भरी यहाँ खबर जरूर मिल रही है अलाकि इंतजार करना होगा परवरी 2025 का जब सुनीता विल्यम्स और उनके साथ में बुच वापस धरती पर लोटेंगे